JK news today देख रहे हैं आप और मैं हूं रंजीत ठाकुर। 50 करोड़ की लागत से बनने वाला Jammu का Apsara road High Street जो है, वहां पर काम किस तरीके से चल रहा है और उस काम की स्पीड कितनी है, यहां के दुकानदार और ट्रेडर्स इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या सोचते हैं, आज हम बात करेंगे उन्हीं से और जानेंगे कि जब ये हाई स्ट्रीट बनकर तैयार होगा तो जो हाई टेक फैसिलिटीज़ यहाँ मिलने वाली हैं उससे कितने संतुष्ट हैं यहाँ के व्यापारी। कोहली साहब, आप मुझे बताइए कि जो प्रोजेक्ट अभी चल रहा है कितने सेटिस्फाई हैं आप?
नहीं, ये जो प्रोजेक्ट है बेसिकली प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है, लेकिन इनकी जो प्रोग्रेस है वो थोड़ी सी ढीली है। अब इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट हुए एक साल हो गया कंप्लीट, लेकिन अभी तक इनका कोई 40% काम अभी हुआ है टोटल, अभी 60% और पड़ा हुआ है। तो इस हिसाब से तो ये बड़ा लेट है और इससे हमारे जो दुकानदार हैं उनको बड़ी परेशानी है। हमारा जो बिज़नेस है वो ऑलमोस्ट 80% कम हो चुका है। तो इसीलिए हम चाहते हैं कि इसको थोड़ा सा फास्ट किया जाए काम को और जल्दी से जल्दी ये कंप्लीट किया जाए। नो डाउट जब ये प्रोजेक्ट बन जाएगा तो ये एक मॉडल होगा हमारे जे एंड के के लिए, लेकिन उसके लिए हमने वैसे ही एक साल तो वेट किया, अब और पता नहीं कितना वेट हमें करना पड़ेगा।
गाड़ियाँ इधर पार्किंग रखी हुई है इन्होंने 58, तीन, तीन चार जगह पे है, पेड पार्किंग होगी और ऑनलाइन होगी, जो इन्होंने हमें स्मार्ट सिटी की प्रेजेंटेशन दी थी। तो उसके वैसे इन्होंने कटआउट्स बनाए भी हैं दो तीन जगह, एक अप्सरा थिएटर के आगे है, एक स्कूल के आगे है, एक इधर पीछे पीर बाबा जी के पास है। खुश तो हम बहुत हैं कि चलो जी Jammu में पहला प्रोजेक्ट आ रहा है स्मार्ट सिटी में, तो बट इन्होंने जो बहुत लंबा टाइम ले लिया ना, उससे लोगों को परेशानी हो रही है। वो उस पर गवर्नमेंट या जो भी कंसर्नड अथॉरिटीज़ हैं उनको देखना चाहिए कि ये तो एक बिजी मार्केट थी, अब तो सीज़न भी चलो अब निकल गया, लोगों को कस्टमर्स को भी परेशान, दुकानदारों को तो परेशानी है ही डस्ट वगैरह से, तो मतलब सेहत पे भी असर पड़ा तो व्यापार पे भी पड़ा, दोनों चीज़ों।
जैसे कि पवन गुप्ता जी ने कहा कि यहाँ 58 गाड़ियाँ पार्क करने का प्रोविज़न है, जिनके लिए पार्किंग डक्ट्स और कटआउट्स बनाए जा रहे हैं। हम आपको स्क्रीन पर यहाँ पार्किंग डक्ट्स दिखा रहे हैं, जिससे आपको बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यहाँ पर अठुंजा से काफ़ी कम गाड़ियाँ पार्क हो पाएंगी। महज 3 या 4 डक्ट्स हैं और हर एक डक्ट में 7 से 8 गाड़ियाँ पार्क हो पाएंगी। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कुल पार्किंग कितनी हो पाएगी।
इसके अलावा आने वाले समय में कुछ ऐसे दुकानदारों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा जिनकी दुकान की ऊंचाई फुटपाथ से बहुत ऊंची है। इनको दुकान पर पहुंचने के लिए सीढ़ी बनाना मुश्किल हो सकती है। इसके अलावा पानी और बारिश के पानी की निकासी के लिए ड्रेनेज सिस्टम आपकी स्क्रीन पर है। लेकिन इस सब के बावजूद लोग Apsara road high street को लेकर बहुत ज़्यादा उत्साहित हैं।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट अट्रैक्ट करेगा। एक तो आपका एक वॉकिंग है सुनने में तो ये आ रहा है कि हो सकता है वॉकिंग स्ट्रीट बने या वन वे बनेगा तो उससे बेनिफिट ही होगा। दुकानदारों को भी बेनिफिट होगा इससे, क्योंकि अट्रैक्शन रहेगी पब्लिक की इस बाज़ार पे आने की। जैसे पहले कभी बाज़ार हुआ करता था, हैं, ऐसी होगी। अब देखती हैं इससे कितना फ़र्क पड़ता है काम का।
तो जो काम इस समय हो रहा है उससे खुश
ये हाँ, काम अच्छा हो रहा है, काम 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 डेफिनेटली अच्छा हो रहा है। तो कुछ चीज़ें हैं छोटी मोटी, वो कोई ज़्यादा मैटर नहीं करती हैं, ठीक है।